गुड मॉर्निंग बच्चों, अभी लास्ट दो हमारा जो एक्सरसाइज 8.3 का पेंडिंग था वो आज पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो ये लास्ट वाला सम मैंने यहाँ लिखा है, इन अ लेबोरेटरी, थोड़ा काट लिया है लेकिन बेसिक चीज़ यहाँ, in a laboratory count of bacteria increases at a rate of twenty two point five percent per hour, एक घंटे में इतने बढ़ जाते हैं। तो find the number of bacteria after two hours if initially it was this much. तो इनिशियली बैक्टीरिया इतने थे तो उससे हमें ढूंढना है, तो चलो ढूंढते हैं, ठीक है। हम्म, तो अभी टोटल बैक्टीरिया या नंबर ऑफ बैक्टीरिया कितने होने चाहिए, नंबर ऑफ बैक्टीरिया कि इनिशियली कितने थे, five five zero six zero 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 तीन जीरो इतने बैक्टीरिया थे। Two point five one plus two point five को मैं ट्वेंटी फाइव बाई टेन लिख सकता हूँ, ठीक है। और इसको और हंड्रेड से तो मल्टीप्लाई करना ही करना है नीचे। तो ये ट्वेंटी फाइव वन जा, ये ट्वेंटी फाइव फोर जा, यहाँ से काट काट सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो अगला स्टेप होगा five zero six zero zero और एक जीरो, तो यहाँ फोर्टी आ गया, forty plus one forty one, forty one upon forty raise to the power two, ठीक है। अभी और आगे बढ़ जाते हैं, five zero six zero zero और एक zero into forty one into एक और forty one divided by forty into forty, ठीक है। ये स्क्वायर को मैंने दोबारा लिख दिया, तो एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो कट जाएगा, ठीक है। अभी एक और कट सकता है कि नहीं कट सकता है, देखते हैं। फोर वन ज़ा फोर वन ज़ा फोर, बारह आ गया, फोर टू ज़ा एट, तो कितने बचे दो, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, दो बचे, सिक्स फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अभी फाइव आ गया, फोर आ गया, अभी कटना नहीं है। फोर्टी वन का स्क्वायर आपको करना आता है तो forty one into forty one कर लो या मेरे हिसाब से कर लो आप। फोर का होगा सिक्सटीन, सिक्सटीन और फोर्टी है तो दो ज़ीरो, सिक्सटीन हंड्रेड और फोर्टी टू ज़ा एटी। एक्चुअली फोर इंटू ए ऐसे लिख सकते हैं, फोर्टी प्लस वन का स्क्वायर। आप पे आगे आप पढ़ेंगे कि इसका स्क्वायर प्लस इसका square twice this into this, तो फोर्टी वन ज़ा फोर्टी, फोर्टी टू ज़ा एटी और वन का स्क्वायर ऐड कर लो तो ये हो जाएगा वन सिक्स एट वन। ठीक है, अभी वन सिक्स एट वन को आप वन टू सिक्स फाइव से मल्टीप्लाई करके फोर से डिवाइड कर लो तो आपका आंसर आ जाएगा। चलो करते हैं, कोशिश करते हैं। चलो <clears throat> कितना था, one six, one six eight one था मेरे ख्याल से। वन टू सिक्स फाइव यहाँ पे करते हैं, one two six five, one two six five multiply by forty one का स्क्वायर है ना, तो चलो सोलह एटी सिक्सटीन एटी वन। ठीक है, चलो तो ये करते हैं, अभी कैलकुलेट करेंगे। वन थाउजेंड से मैं स्टार्ट करना पसंद करता हूँ, तो थाउजेंड के लिए थ्री ज़ीरो लगाने हैं और ये वन टू सिक्स फाइव यहाँ लगा देना है। ठीक है, अभी छः से स्टार्ट करूँगा, हंड्रेड्स वाला लूँगा तो हंड्रेड्स के लिए दो ज़ीरो डालना ज़रूरी है। तो एट सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तीन कैरी किया, सिक्स सिक्स ज़ा thirty six plus three thirty nine. ठीक है, थ्री सिक्स ज़ा thirty three plus thirty nine और थ्री आया, सिक्स टू ज़ा twelve plus three fifteen, again carry one, six one ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन। तो ये सिक्स वाला मांजरा ख़त्म हो गया। अभी एट का, तो एटीज़ है मतलब टेंस है, तो एक ज़ीरो लगाऊंगा मैं। एट फाइव ज़ा फोर्टी, कैरी फोर, एट फाइव ज़ा forty, carry four, six four eight six ज़ा forty eight, forty eight plus four fifty two, carry five, eight to ज़ा sixteen, sixteen plus five twenty one, carry two, eight one ज़ा एट, एट प्लस टू टेन। ठीक है, <clears throat> अभी वन पे आ जाते हैं, तो वन में तो कुछ पीछे लगाना नहीं है, सिंपली वन टू सिक्स फाइव इतना ही करना है बस। अभी ऐड कर लो, फाइव हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ये nine plus one ten plus one sixteen हो जाएगा, कैरी वन, ये ट्वेल्व हो जाएगा, फिर एक कैरी आएगा, seven plus three ten plus one eleven और two one two six four six five. ठीक है, अभी इसको डिवाइड करेंगे, एक फोर यहाँ पेंडिंग है उससे डिवाइड कर देंगे। चलो डिवाइड करते हैं, फोर से डिवाइड करते हैं, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, एक नीचे लगाया, दो उठाया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ज़ीरो ज़ीरो। अभी सिक्स को लेके आया मैं, सिक्स को लेके आया तो फोर वन ज़ा फोर, कितना आया टू। अभी मैं फोर के लेके, फोर को लेके आया तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर। अभी सिक्स को लेके आया तो ज़ीरो है सिक्स है, तो अगेन फोर वन ज़ा फोर, फोर। अभी आया टू, अभी फाइव को लेके आया तो अगेन इतने बैक्टीरिया दो घंटे के बाद आपको मिल जाने हैं। ठीक है, अभी करते हैं इसके बाद वाला। तो पहले ये समझ लो कि डेप्रिसिएशन क्या है। डेप्रिसिएशन बच्चों एक वर्ड है जो आपको समझना ज़रूरी है। बुक्स ऑफ अकाउंट में, मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट माने जब आप अकाउंट्स लिखते हो तब कोई किसी भी चीज़ की एसेट वैल्यू होती है। मतलब कोई मशीन लिया है या तो स्कूटर लिया है या तो घर लिया है, तो उसका साल दर साल मतलब एक साल के बाद उसकी मार्केट वैल्यू थोड़ी कम हो जाती है। तो कितनी कम होती है उसी को बोलते हैं डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन माने एक लाइन में बोल दे या एक वर्ड में बोल दे तो वैल्यू डिक्रीजिंग वैल्यू, उसका कितना वैल्यू कम हुआ, इसी को हम डेप्रिसिएशन बोलते हैं। तो यह depreciated at the rate of eight percent, मतलब फोर्टी फोर्टी टू थाउजेंड था, इसमें से एट परसेंट उसका वैल्यू कट गया। तो सिंपल है, फोर्टी टू थाउजेंड का एट परसेंट निकाल देंगे और इसमें से माइनस कर देंगे। फोर्टी टू थाउजेंड का एट परसेंट तो एट डिवाइडेड बाई हंड्रेड है, तो दो जीरो दो जीरो कट गए और इसको एट के साथ हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एट जीरो ज़ा जीरो, एट टू ज़ा सिक्सटीन, कैरी वन, एट टू ज़ा एट फोर ज़ा थर्टी टू प्लस वन थर्टी थ्री। तो इतना वैल्यू इसका कम हो गया। तो अपने find the value after one year निकालना है। तो एक साल के बाद अगर इतना वैल्यू कम हो गया तो ओरिजिनल वैल्यू कितना था, फोर्टी टू थाउजेंड का था, और इसमें से वैल्यू कितना कम हुआ, थ्री थ्री सिक्स जीरो का। तो चलो माइनस कर लो, बस वैल्यू मिल जाएगी आपको। तो यहाँ से आप उठाते हैं नाइन, यहाँ से नाइन और यहाँ पे ten, ten minus zero, zero minus zero zero, यहाँ पे आ जाएगा ten, ten minus six is four, nine minus three is six, और <clears throat> यहाँ पे आ गया था वन। अभी यहाँ से भी एक उठाना पड़ेगा तो ये थ्री हो जाएगा, ये इलेवन हो जाएगा, एट प्लस थ्री इलेवन। तो ये हो जाएगी इसकी वैल्यू आफ्टर वन ईयर। करना बहुत सिंपल है, एट परसेंट डेप्रिसिएशन आप निकाल लो, एट परसेंट का वैल्यू निकाल दो और इसको ओरिजिनल वैल्यू में से माइनस कर लो तो आपको एक साल का वैल्यू मिल जाएगा। चलो तो फिर अगले नए लेसन में मिलते हैं। Thank you very much.